मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ एक औशदी के बारे में बागवट जी कहते हैं और भी महत्यू की है दालचीनी दालचीनी के बारे में बागवट जी कह रहे हैं कि वायू के जितने भी प्रकोप हैं जैसे दमा, अस्थमा, ये वायू की बीमारिया अस्थमा, दमा, वाथ की बीमारिया, वायू की तो इनको खतम करने में या समाप्त करने में या इन बीमारियों को ठीक करने में बड़ी मदद करता है दाल चीनी और दाल चीनी के बारे में बागवट जी कहते हैं कि ये दमा अस्थमा इनको तो खतम करेगा ही बात के सब रोगों को खतम करेगा कफ के रोगों को भी खतम करता है कफ के रोग आप समझते हैं खासी है, सरदी है, जुकाम है मुटापा है, वजन बढ़ना ये सब कफ के रोग है तो इन में भी दमा जैसी बीमारियों जितना असर है दमा पे उतना ही इस पर भी है कफ की तो दालचीनी का भी उपयोग आप कर सकते हैं आपकी बीमारी के हिसाब से दालचीनी आप सब जानते हैं आसानी से आपको पहचान में भी आती है बस उसका उपयोग करते समय ध्यान रखें कि ये ज़्यादा उपयोगी है पाउडर के रूप में कई बार मैंने देखा भोजन बनाते समय हम दालचीनी का पत्ता डाल देते हैं या उसकी वो जो चाल जैसी है वो उतना उपयोग नहीं आता जितना पाउडर करके वो उपयोग में आता है और दालचीनी के बारे में बागवटी जी कहते हैं कि इसको अगर उपयोग कर रहे हैं तो आप गुड के साथ इसको खूब घिसिये रगड ये ऐसे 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 खूब अच्छे से गुड मिले फिर खाईए फिर पीछे से थोड़ा गरम पानी पीजिये अद्बूत परिनाम और अगर आप शहद ले सकते हैं तो शहद के साथ तो इसका मरदन मरदन एक शब्द उन्हों ने इस्तेमाल किया मरदन माने गिसना रगडना तो वो कहते हैं कि खूब रगड करके मरदन करके शहद में ऐसे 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 पांस साथ मिनिट फिर चाटिये और थोड़ा हलका गुनगुना पानी पीजिये तो आपके शरीर के कम से कम तो पचास रोग ये अकेला दालचीनी खतम कर देगा कम से कम पचास कफ के रोग और वात के रोग तो ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं अपने रसोई में हैं अभी मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूं रसोई से बाहर निकलता हूं क्योंकि रसोई में अगर मैं बोलू तो और तीन-चार दिन जाएगा आपको और ज़्यादा विस्तार से ये जानना है तो मैंने बार बार कहा है पुस्तके हैं एक पुस्तक है जो रसोई घर पर ही केंद्रित है जिसका नाम है स्वदेशी चिकित्सा और एक दूसरी है सौंदरि चिकित्सा मने इसकिन के जितने डिसीज हैं बाहर हैं आप ले जाएए बागवट जी के ही सारे सूत्रे हैं बस इतना ही हमने किया है कि भाशा थोड़ी सरल की है और उपियोग आप कर सकें आज के समय में उस हिसाब से उस सूत्र को लिखा है लेकिन जितने सूत्र हैं किताबों में वो सब परिक्षण करके लिखे गए छे-साथ साल हमने खूब परिक्षण किया है परिणाम मिले हैं तब ही उनको लिखा है ताकि किसी को फाइदा तो हम दें अच्छा है नुक्सान किसी का ना हो हमारे कहने और करने से दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंड्रोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें